अभी अभी आपने अपनी स्क्रीन पर जो विडियो देखी है उसमें भारत के उभरते हुए खिलाडी इशान किशन है इस विडियो में इशान आटोग्राफ देने से मना करते दिख रहे हैं जब से इशान में बांगलादेश के खिलाफ मैच में धमाकेदार दोहरा शतक जड़ा है तब से इशान की फैन फालोविंग जादा हो गई है इशान अगर कहीं भी दिख जाते हैं तो उनके फैन्स आटोग्राफ लेने के लिए उनके पीछे भागते दिखते हैं इसी कड़ी में एक फैन इशान से आटोग्राफ लेने जैसे ही पहुचा और जैसे ही इशान ने आटोग्राफ देना चाहा तो उन्हें पुर्व कप्तान महंदर सिंग धोनी का उनके फोन पर आटोग्राफ दिख गया फिर इशान किशान ने आटोग्राफ देने से ही साफ इंकार कर दिया इससे प्रशंसक को बुरा तो लगा लेकिन इशान ने ऐसा करने की पीछे जो वज़ा बताई उसने सभी का दिल जीत लिया चलिए पहले आपको विडियो थोड़ा दिखा देते हैं तो सुना अपने इशान किशन ने आटोग्राफ देने से क्यूं मना किया चलिए अब आपको इस बारे में विस्तार से बता देते हैं दरसल इशान इन दिनों अपनी जारखंड की टीम की तरब से रणजी ट्रॉफी खेल रहे हैं इसी के दोरान एक प्रशंसक ने इशान किशन को अपना फोन पकड़ाते हुए उस पर आटोग्राफ देने का आग्रह किया इशान इसके लिए तैयार थे लेकिन जब उन्होंने देखा कि वहाँ पर पहले से ही एमेस धोनी का आटोग्राफ है तो उन्होंने वेनमरता से जवाब दिया कि वह अभी इस काबिल नहीं कि भारत के पुर्व कप्तान MS धोनी के हस्ताक्षर के बगल में अपना आटोग्राफ थे। इसलिए सबसे पहले तो उन्होंने कहीं और आटोग्राफ देने के लिए कहा लेकिन जब कुछ नहीं मिला तो फिर धोनी के आटोग्राफ के नीचे अपना आटोग्राफ दिया। आपको बता दें कि इशान किशन MS धोनी की बहुत इज़त करते हैं वे हमेशा धोनी की प्रशंसा भी करते रहते हैं ऐसे में धोनी के ओटोग्राफ के उपर इशान अपना साइन कैसे कर सकते थे वैसे इशान का अपने सीनियर खिलाडी के प्रती इज़त ने सब का दिल जीत दिया दोनी के प्रती इशान के इस सम्मान पर आप क्या कहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताएं